हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल फ्रेंड्स साथ हम सीखेंगे बहुत ही खुबसूरत और प्यारा सा डिजाइन पैटर्न इसे आप जैन स्वेटर लेडी स्वेटर बच्चक स्वेटर किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं फ्रेंड्स यह बहुत ही प्यारी इसी डिजाइन है 6 रो की डिजाइन है और यह डिजाइन बहुत ही सुन्दर बनकर आता है तो चली यह डिजाइन पैटर्न बनाते हैं उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल पर आपने फरस्ट बार विजिट किया है तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करें बगर में लाइकन के घंटे उसे प्रेस करना ना भूले जिससे के मारा नेस्ट वीडियो आपको तुरंत प्राथ हो सके तो फ्रेंट से डिजाइन पैटन जो है टू के मल्टिपल बनेगा प्लस टू फंदे आपको इस्ट्रा लेने हैं तो टोटल यहां पर हमने 14 फंदे लिए हुए है आप कोई भी बॉर्डर बना लेजिए बॉर्डर बनाने के बाद आप जो है राइट साइड से रोवन से यह डिजाइन पैटन स्टार्ट कीजिएगा बहुत ही प्यारी और एकदम नए लुक वाली डिजाइन है इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा देखिए पहली सलाई है को इसको भी बॉर्डर बनाने के बाद आप फर्स्ट रो आयसे सीधा बुनते हुए कम्प्लेट करेंगे फ्रेंट्स रोवन है राइट साइड है इसको ऐसे सीधा बुनते हुए पहली सलाई को कम्प्लेट करना है friends ये second row है wrong side है इसको भी देखिए आप first fund को slip कर दिये इसके बाद पूरी रो को ऐसे उल्टा बुन लिजीए ये row two है और wrong side है तो देखिए ये से उल्टा बुनते हुए हम दूसरी सलाई को भी हम complete करेंगे और फ्रेंट देखे यह third row है right side है इसको भी हम ऐसे first फंदे को slip करेंगे और पूरी रोप को ऐसे सीधा बुनाई करेंगे देखे इस तरीके से ऐसे सीधा बुनते हुए इस रोप को complete करेंगे फ्रेंट्स row 4 है friends और ये wrong side है देखिए आप फश्पंदिक slip करेंगे row 4 को ऐसे उल्टा उल्टा बुनते हुए हमें complete करना है देखिए friends 1 से लेके 4 row आपको केवल ऐसे सीधा उल्टा बुरना इसके बाद 2 row में design बनानी है तो यह फोर रो आपको ऐसे ही देखे उल्टा सिधा बना लेना है इसके बाद अब यहां से आपका डिजाइन पैटर्न स्टार्ट होगा तो देखे यहां रो 5-5 फंदे को हम स्लिप करेंगे अब देखे यह जो 2 फंदे है न यहां से बीच से यहां से हम सलाई को डालेंगे अँर देखे एक लूप यहां से हम ऐसे लेंगे इसके बाद यह जो दो फंदे है न इन दो फंदों का हम एक करेंगे तो देखिए हमारे यह दो के दो फंदे है अब यह ही रिपीट करना है देखिए यहां से बीच से हम एक लूप लेंगे और ये दो फंदों का एक करेंगे फिर देखिए यहां से हम एक लूप लेंगे और ये दो फंदों का एक करेंगे यहां से हम एक लूप लेंगे और ये दो फंदों का एक करेंगे यहां से हम एक लूप लेंगे और यह दो फंदों का एक करेंगे यहां से हम एक लूप लेंगे और यह दो फंदों का एक करेंगे और एक यह side कायड इश्टीचे तो यह हमारा 5th row complete हो गया अब यह 6th row है wrong side इसको भी ध्यान से देखिएगा फ़र्ष्ट फंदे को हम slip करेंगे और धागे को पीछे ले जाएंगे अब देखिए दो-दो के यह जोड़े में फंदे बन करके आए हैं तो हमें क्या करना है पहले फंदे को हम देखिए ऐसे सीधा बुनेंगे इस टार्टिंग में ध्यान दिजिएगा कि देखिए wrong side में दो फंदे आपको ऐसे साइड का आई डिश्टी चेप और एक फंदा आपको सीधा बुन लेना अब यहां देखिए जो हमारा एक फंदा है इसके बगल से ही हमें एक ऐसे लूप लेना है फिर यह देखिए एक फंदा और और एक फंदा एक दो फंदो का हमें एक कर लेना है देखिए यहां से फिर हम वन लूप लेंगे और यह दो फंदो का एक करेंगे देखिए रो फाइप की तरह ही है रॉंग साइड में बस आपको थोड़ा सा डिफ्रेंट है देखिए यहां से वन लूप लेंगे और टू का वन कर देंगे देखिए हमने जब फाइप रो में किया था न यहां से वन लूप लिया था लेकिन रोट शिक्स में हमें यहां से लूप लेना है और यह जो टू फंदे हैं इनका वन कर देना है देखिए यहां से हमें लूप लेना है और यह टू फंदो का वन कर देना है यहां से देखे अफ यहां पर हमारे वनसाइट का एडिश्टिच वन पंदा सिधा बुने तो यहां भी देखिए। वनसाइट का एडिश्टिच है तो इसे उलटा बुन लेंगे तो फ्रेंड देखे यह डिजाइट ऐसे बन回去 कितना प्यारा और खुबसूरत बन कर आया है अब यही 1 से 4 रो आप जब repeat करोगे तो फ्रेंट देखे यह पूरी design ऐसे बन करके यह आएगी देखे 1 से लेके 4 रो आप repeat करते जाएगे तो पूरी design ऐसे बन करके यह आएगी यह right side है और यह wrong side है देखे दोनों side से design pattern friends ऐसे बन करके आया है देखे बहुत ही प्यारा और खुबसूरत है तो friends इसे आप बनाईए अगर आपको design अच्छी लगी हो मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज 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 इस वीडियो को लाइक कीजेगा सेयर कीजेगा और अभी तक मेरे चैनल को आपने सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब कर लिजेगा फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धने बाद मिलते हैं नेस डिजैंग साथ नेस्ट वीडियो में थाइंक यू बाइ बाइ